हेलो गाइस, तो कैसे हो आप सब लोग। Welcome to study IAS। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, हम यहाँ पर Indian art and culture book का डिस्कशन कर रहे हैं और पूरी तरह से हम बुक को बहुत ज़्यादा डीपली कंटेंट लेकर आ रहे हैं ताकि आप लोगों को सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएं। तो ये Indian art and culture Nitin Singhania की बुक है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है from the view point of UPSC। इसके हमने काफ़ी सारे लेक्चर्स अपलोड कर चुके हैं। चैप्टर वन को हमने फिनिश कर दिया है, चैप्टर टू इंडियन पेंटिंग्स उसके भी फिनिश कर दिया है। आज हम स्टार्ट करेंगे अपना चैप्टर थ्री। वीडियोस रेगुलर आ रही हैं, आप रेगुलर बने रहिए और अपनी प्रॉब्लम्स भी बताते रहना। सो गाइस स्टार्ट करते हैं। This course is presented by me Deepak Yadav. उसके बाद एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि अगर आपको Unacademy Plus सब्सक्रिप्शन चाहिए तो आप study IAS discount code को यूज़ करना ना भूलिएगा। अगर आप ये डिस्काउंट कोड यूज़ करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा प्लस पर। So guys don't forget to use the discount code study IAS। उसके बाद यहाँ पे अगर आपको कोई भी क्वेरीज होती हैं रिगार्डिंग द लेक्चर्स, मैंने जितने भी लेक्चर्स अपलोड करे हैं, ठीक है, और इसके बाद यहाँ पे भी, तो अगर आपको कोई भी क्वेरीज आती है अपनी प्रिपरेशन से रिलेटेड आती है या फिर Unacademy Plus सब्सक्रिप्शन है या फिर किस तरीके से लें, ठीक है, तो आप इन सारी ही क्वेरीज को आप हमसे हमारे इतने सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से यहाँ पे आकर जुड़ के और अपनी क्वेरीज को पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं जो कि study IAS ऑफिशियल है। INSTAGRAM पे आप हमसे जुड़ सकते हैं, फेसबुक पे, और मेल कर सकते हैं अपनी जो भी प्रॉब्लम्स है regarding your preparations, regarding your Unacademy Plus subscription, then आप लोग यहाँ पर हमसे बात कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम अपना पहले इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करेंगे। हैंडीक्राफ्ट्स, ये हमारा चैप्टर नंबर थ्री है, इंडियन हैंडीक्राफ्ट्स, यानी अब लोग हाथ से क्या-क्या क्राफ्ट्स बना रहे थे, ठीक, तो अब उसकी बात करेंगे। और हम कई टाइम पहले की बात कर रहे हैं, एंशिएंट के टाइम की, मिडीवियल हिस्ट्री के टाइम की, एंशिएंट टाइम की, कि अब कैसे कैसे हैंडीक्राफ्ट्स लोग बनाते थे, तो उसका, उसके ऊपर लेक्चर होने वाला है। तो चैप्टर नंबर थ्री है हमारा आज स्टार्ट हो रहा है। जो, जो हैंडीक्राफ्ट्स होते हैं वो अमेलगमेशन यानी एक मिक्सचर होता है सा-, उन सारी चीज़ों का जो कि मैन और वुमेन अपने हाथ से बनाते हैं, ठीक है, जो भी मैन और वुमेन क्राफ्ट करते हैं यानी अपने हाथ से बनाते हैं, उन सारी चीज़ें के मिक्सचर को हम लोग हैंडीक्राफ्ट्स कहते हैं। बहुत सारे स्टेट्स हैं इंडिया में जिन जिन्होंने उनके अपने खुद के हैंडीक्राफ्ट्स हैं और उसी से ही उन लोगों की स्किल और आर्टिस्टिक प्रोफेंशियल, प्रोफेंशी-, प्रोफिशिएंसी को, अ, वो है वो चीज़ रिफ्लेक्ट होती है, ठीक है। उनकी स्किल्स को देखा जाता है कि उनकी आर्ट कितनी, मतलब उनके अंदर कला पूरी तरीके से भरपूर भरी हुई है, तभी तो वो लोग इतनी अच्छी चीज़ें बना रहे हैं, कितने क्रिएटिवनेस है। तो ये सारी चीज़ें बहुत सारी हैंडीक्राफ्ट्स यहाँ पे दर्शा रही हैं हमारे इंडिया में।
और यहाँ पे बहुत सारी यूनिक काइंड ऑफ क्राफ्ट हैं। क्यों? क्योंकि ये पूरी तरह से हैंडमेड हैं, ठीक, यानी कि इनमें मशीन्स का बिल्कुल भी यूज़ नहीं हुआ है, without the use of any machine. यानी यूनिक क्यों कही जा रही है? क्योंकि इसमें पूरा का पूरा हाथ से काम किया गया है, हैंडमेड काम किया गया है, मशीन्स का कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया गया है, ठीक, इस वजह से ये हैंडीक्राफ्ट्स जो हैं वो यूनिक हैं। अब जो पीपल हैं इंडिया में, वो हैंडीक्राफ्ट्स को सिर्फ अपने अर्निंग के लिए ही नहीं करते हैं, यानी ये काम अपने प्रोफेशन यानी कि अपनी दाल रोटी कमा के खाने के लिए नहीं करते हैं। और ये क्या चाहते हैं? चाहते हैं कि कमिंग जनरेशन्स भी, जो आने वाली जनरेशन्स हैं, उस चीज़ को आगे तक लेके चले, इस वजह से ये लोग ये काम करते हैं, ठीक है, जो कि बहुत अच्छी बात है। उसके बाद अब हमारा फर्स्ट हैंडीक्राफ्ट है ग्लासवेयर। समझ में आ जाएगा, कांच, शीशा। अब ग्लास हम लोगों ने कहाँ कहाँ देखा और सबसे पहले कहाँ पर देखा, तो हम ग्लासवेयर की बात करेंगे। हमारा सबसे पहला हैंडीक्राफ्ट है ग्लासवेयर, ग्लासवेयर जो कि आदमी और औरतों के हाथों से बनाया गया, ठीक है। अब जो फर्स्ट रेफरेंस देखा है हमने ग्लास का, वो देखा है इंडियन एपिक में, यानी कि महाकथा में, जो कि महाभारत है। महाभारत में हमने फर्स्ट रेफरेंस देखा है ग्लास का, क्वेश्चन बन सकता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब जो फर्स्ट एविडेंस मटेरियल मिला है वो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटी यानी बहुत ज़्यादा सुंदर ग्लास बीड्स की फॉर्म में मिला है। सुंदर ग्लास बीड, ग्लास बीड्स क्या होती हैं, यानी मोतियों टाइप के, जो मोती टाइप के होते हैं, कंचे टाइप के होते हैं, वो शीशे के हम लोगों को बीड्स मिले हैं। यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ इस तरीके से ये होते हैं ग्लास बीड्स। ऐसे हम लोगों को बहुत सारे ग्लास बीड्स मिले हैं, ठीक, जो कि सबसे फर्स्ट एविडेंस मटेरियल था, ठीक, जो कि कहाँ से आया हुआ था, गैंगेस वैली 1000 बीसी में हम लोगों को यहाँ पर ये मिले हैं। उसके बाद अब जो वैदिक टेस्ट, वैदिक जो टेक्स्ट है उसमें सतपथा ब्राह्मणा कहते हैं ग्लास को। ग्लास जिसे हम लोग कांच और कांसा कहते हैं, वैदिक टेक्स्ट में इसे क्या कहते हैं, सतपथा ब्राह्मणा। और हम लोगों ने बहुत सारे आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस भी फाउंड करे हैं, लाइक ग्लास इंडस्ट्री। हम लोगों ने क्या देखी आर्कियोलॉजिकल, आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स के दौरान हम लोगों ने यहाँ पर ग्लास इंडस्ट्री देखी है पूरी की पूरी, जो कि कहाँ कहाँ पर देखी गई है, ब्रह्मपुरी और कोल्हापुर में, महाराष्ट्र में, ठीक है, इन दो जगह पर यहाँ पे ग्लास इंडस्ट्री देखी गई है, जो कि बहुत सारे लेंटिकुलर बीड्स बनाते थे, ठीक है, बीड्स यानी कि इसी तरीके के इन सारी बीड्स को प्रोड्यूस करते थे, इन सारी बीड्स को बनाते थे हैंडीक्राफ्ट से, हाथों से, ठीक, ये एक हैंडीक्राफ्ट है हमारी ग्लास बीड। उसके बाद जो ग्लास इंडस्ट्री है वहाँ पर ऑप्टिकल लेंसेज भी देखे गए हैं, और हमने यहाँ पर स्पेक्टिकल जो रेफरेंस है इसका देखा है संस्कृत टेक्स्ट में। संस्कृत टेक्स्ट में हम लोगों ने स्पेक्टिकल्स का से रेफरेंस देखा है, जिसे कहा गया है वैसायोगरिचिता, ठीक है, वैसायोगचरिता, इसे ये हमारा संस्कृत टेक्स्ट में है, जिसका मतलब है स्पेक्टिकल्स।
अब सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया की बात करें तो हम लोगों ने आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस बहुत सारे देखे हैं ग्लास के, यानी हम लोगों को मस्की में बहुत सारे आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स देखे गए हैं, और मस्की जो कि एक कैलकोलिथिक साइट है डेक्कन की, ठीक। अब मिडीवल पीरियड की बात करें तो जो मुगल्स हैं उन्होंने पैट्रोनेज दिया इन आर्ट ऑफ ग्लासवेयर को, यानी इन्होंने बहुत अच्छे से ग्लासवेयर को यहीं से ही उठाना चालू करा, इनकी, इनके मटेरियल्स को, और मतलब यहीं से ग्लासवेयर को उठाना चालू करा गया और यूटिलाइज करा डेकोरेशन के तौर पे, यानी अब सजावट के लिए मुगल, मुगल्स ने यहाँ पे सजावट के लिए ग्लास को यूज़ करने चालू करा। उन्होंने अपने मॉन्यूमेंट्स में लगाने चालू करे ताकि उसकी सुंदरता और बढ़ जाए, जैसे कि हमारा है शीश महल, ठीक। अब जो अदर ग्लास आइटम्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा फेमसली मैन्युफैक्चर्ड हुए, ठीक है, मुगल्स के टाइम पे मुगल्स ने बहुत ज़्यादा यहाँ पे बनाए, फेमस हुए। वो क्या क्या है, ग्लास हुक्काज हो तो अब भी बहुत ज़्यादा फेमस है, हुक्का तो आप लोगों को पता ही होगा। परफ्यूम बॉक्सेस बनाए गए, इतरदांस बनाए गए और एंग्रेव्ड ग्लासेस भी वहाँ पर मिले हम लोग। एंग्रेव्ड ग्लासेस यानी उसके ऊपर एंग्रेविंग हुई हुई, ठीक है, कुछ उस पर लिखा हुआ एंग्रेविंग हुई ग्लास, ग्लास के ऊपर, हम लोगों ने ये भी चीज़ें देखी हैं। उसके बाद अब करेंटली बात करें जो ग्लास इंडस्ट्री है वो उसके बहुत सारे पहलू हैं, लेकिन जो मोस्ट फेमस है वो है ग्लास बैंगल्स, ठीक है। करेंटली अब जो ग्लास बैंगल सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं, चूड़ियाँ जिसे कहते हैं, और जो ये सबसे ज़्यादा जो मोस्ट एग्जीक्यूटाइड वंस है ये कहाँ पे, हैदराबाद में, ठीक है। हैदराबाद में जो चूड़ियाँ हैं, ग्लास की चूड़ियाँ सबसे ज़्यादा बनाई जाती हैं, और क्या कहलाया जाता है, चूड़ी का जोड़ाज, ठीक है। उसके बाद हमने ग्लास बीड्स देख ही लिया है, कुछ ग्लास बीड्स ऐसे होते हैं, यही सारी चीज़ें हम लोगों को ज़्यादातर मिली हैं इसी टाइप की। अब हैंडीक्राफ्ट्स ऑन क्लॉथ की बात करते हैं। अभी हमने ग्लासवेयर पढ़ लिया, कांच की बात पढ़ ली कि कांच से वो लोग कहाँ कहाँ यूज़ कर रहे थे, ठीक है, कांच को अपने हाथ से क्या क्या यूज़ कर रहे थे, क्या क्या बना रहे थे। ग्लास बीड्स ज़्यादा हम लोगों को मिली हैं, इंडस्ट्रीज़ देखी गई हैं दो जगह, और वो दो जगह कौन कौन सी हैं, ब्रह्मपुरी और कोल्हापुर जो कि महाराष्ट्र में है, ठीक, आपसे ये जगह भी पूछी जा सकती हैं। अब बात करते हैं हैंडीक्राफ्ट्स ऑन क्लॉथ, यानी अब कपड़े के ऊपर यहाँ पे हाथ से क्राफ्ट्स बनाई गई हैं, वो क्या क्या, यानी कपड़े के ऊपर बहुत सारी टेक्निक्स हैं जिससे डिज़ाइन बनाए गए हैं, बुनाई करी गई है, कढ़ाई करी गई है, ठीक है, तो उसी की बात करने वाले हैं। अब यहाँ पे बहुत सारे हैंडीक्राफ्ट टेक्निक्स हैं जो क्लॉथ वीविंग और प्रिंटिंग के लिए यूज़ करी जाती थी, ठीक है, और करी जाती हैं भी, बुनाई करने के लिए और प्रिंटिंग करने के लिए यूज़ करी जाती हैं। और जो आर्टिस्ट थे, ठीक है, या फिर आर्टिस्ट हैं, वो क्या यूज़ करते हैं, वुडन ब्लॉक्स, लकड़ी का ब्लॉक या फिर प्रिंटेड क्लॉथ को यूज़ करते हैं ताकि वो पैटर्न्स बना सकें अदर मटेरियल पे। इन्हीं चीज़ों से वुडन ब्लॉक से उसमें कलर में डिप करके उससे वो पैटर्न्स बना सकें, इस तरीके से उन चीज़ों का वो इस्तेमाल करते थे।
अब जो ये टेक्निक है टाई और डाई की, ये बहुत ज़्यादा सुंदर डिज़ाइन देती है फैब्रिक्स के ऊपर। अब टाई और डाई कौन सी टेक्निक है मैं भी आपको अच्छी तरीके से समझाऊंगा, इस वजह से मैंने यहाँ पे एक पिक्चर का यूज़ करा है, क्योंकि बहुत से बच्चों को टाई और डाई मैंने पहले भी पढ़ाया है तो ये बहुत बार, तो बहुत से बच्चों को टाई और डाई समझ में नहीं आती है टेक्निक। तो मैं भी आपको ये बताता हूँ, टाई मतलब टाइट करना, डाई मतलब कलर करना। तो अभी ये टाई और डाई टेक्निक कैसे इस्तेमाल होती है हम यहाँ पर पिक्चर के थ्रू अभी देखेंगे, तो आपको बिल्कुल क्लियरली समझ में आ जाएगा। तो ये जो टाई और डाई टेक्निक से जो ब्यूटीफुल डिज़ाइन है वो फैब्रिक्स के ऊपर आते हैं, और ये डिफरेंट टेक्निक है इंडिया की। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्ट है वो है बंधनी और बंधेज, ठीक है, आप नाम याद रख सकते हैं, बंधनी और बंधनेज, बंधेज ये क्यों, और ये आर्ट भी रेफर्ड करी जाती है टाई और डाई टेक्निक से, ठीक है। अब टाई और डाई टेक्निक होती है हमारी ये, कपड़े को लिया, टाई करा, ठीक है, टाई करने के बाद इसमें देख लीजिए यहाँ पे रखा, उसके बाद इस पर कलर करा, उसके बाद यहाँ पे कलर करने के बाद सुखाया अच्छे से, और फिर यह हो गई हमारी टी शर्ट इस तरीके से, ठीक है। तो ये इस्तेमाल हो रहा था टाई और डाई टेक्निक हमारी ये है, और आप देख लीजिए कितनी सुंदर लग रही है, ठीक। ये थी हमारी टेक्निक। उसके बाद बात करें तो एक स्पेशल काइंड ऑफ टाई और डाई भी यहाँ पर फॉलो करी गई, जो कि रिपल्स और वेव्स यानी लहरदार पैटर्न्स बनाते थे फैब्रिक के ऊपर, लहरे वाले पैटर्न्स बनाते थे, और यहाँ पे नाम भी लहरिया दिया है, ठीक है, लहरिया से आप समझ जाओगे लहर वाले पैटर्न्स, ठीक। और ज़्यादातर ये, ये कहाँ पर बनाई गई, जयपुर और जोधपुर में। अब जो एक और अनदर काइंड ऑफ टाई और डाई है वो कहलाती थी इकात, ठीक है, इकात कहलाती है, जो कि क्यों कहलाती है, यहाँ पर, यहाँ पर रेजिस्ट डाइंग मेथड यूज़ होता है। अब इस मेथड में क्या होता है, जो यार्न यानी धागा और सूत जिसे कहते हैं ना हम लोग, वो उसको यहाँ पर कलर करके रिपीटेडली अप्लाई करा जाता है before the cloth is woven को क्लॉथ की बुनाई करने से पहले उसे बहुत बार यार्न को, धागे को अप्लाई करा जाता है उस पर। और जो मेजर सेंटर्स हैं इस वर्क के वो है तेलंगाना, ओडिशा, गुजरात और आंध्र प्रदेश। अब जो ये अदर प्रोसेस हैं एंशिएंट पीरियड के, ठीक है, यहाँ पे हैंडीक्राफ्ट्स की बात कर रहे हैं अभी हम, और भी अलग अलग प्रोसेस हैं कि अभी तो हमने कपड़े के ऊपर बात कर ली। अब जो अलग प्रोसेस थे एंशिएंट पीरियड के, ये हमने पहले भी पढ़ा है, वो करते थे कलमकारी यूज़, यानी पेंटिंग्स बनाते थे कलम से। हमने पहले भी अभी रथ की पेंटिंग देखी थी, आपको याद हो तो, है ना। तो वो कलमकारी यहाँ पे पेंटिंग्स बनाते थे, जो कि आर्ट ऑफ हैंड पेंटिंग थी। फैब्रिक्स के ऊपर बनाते थे, वेजिटेबल कलर्स का यूज़ करते थे डीप कलर बनाने के लिए, ठीक। और ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन प्रैक्टिस थी आंध्र प्रदेश में, यानी आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा यहाँ पर क्या हमारी कलमकारी पेंटिंग्स थी, कलमकारी यहाँ पे हैंडीक्राफ्ट्स करा जा रहा था। और एक अनदर ब्यूटीफुल टेक्निक है फैब्रिक डेकोरेशन की, वो है बतीक आर्ट, ठीक है।
अब यहाँ पे एक दूसरी टेक्निक है जो फैब्रिक को डेकोरेट करा जाता है, वो है बतीक आर्ट, जिसमें एक एंड का फैब्रिक के एक एंड को परमिट करा जाता है मोल्टन वैक्स से, उसके बाद उस पर कलर लगाया जाता है, ठीक है, ताकि और फिर उसके बाद वो प्रोड्यूस करते हैं बतिक साड़ीज़ और दुपट्टास, ठीक है, उस पर अच्छे से मोल्टन वैक्स लगाने के बाद उसको डाई करने के बाद, ठीक है, कोल्ड में कलर करने के बाद, तो उसके बाद यहाँ पर वो प्रोड्यूस करते हैं बतिक साड़ीज़ और दुपट्टास। साड़ीज़ और दुपट्टास में बदल देते हैं और वो होते हैं मल्टी कलर, बहुत सारे अलग अलग कलर्स का यूज़ करते हैं। अब जो बतिक आर्ट है वो फेमस है मध्य प्रदेश और वेस्ट बंगाल में। और कुछ टेक्निक्स जो फैब्रिक पैटर्न्स के लिए यहाँ पे फैब्रिक पैटर्न से रिलेटेड जो टेक्निक्स है वो इंडिया में आई, कुछ टेक्निक्स, कुछ की बात कर रहे हैं सम टेक्निक्स, और वो आई एब्रॉड यानी बाहर से आई, ठीक है, बाहर से आई। एग्जाम्पल हमारे पास तंकोई वीविंग, यानी एक तंकोई वीविंग चाइनीज़ नेम लग रहा है <laughs> तंकोई वीविंग यानी एक बुनाई का तरीका, ये टेक्निक आई कहाँ से, चाइनीज़ इंस्पिरेशन से, ठीक। ऐसे यहाँ पे कुछ टेक्निक्स हैं जो फैब्रिक पैटर्न्स पर काम करने के लिए वो हम लोग बाहर से अब्रॉड से लेकर आए, जो कि ये हम पहले तंकोई की बात करें, जो तंकोई यहाँ पे टेक्निक थी सबसे पहले आई सूरत में, जो कि गुजरात में है, ठीक। अब उसके बाद करते हैं हम लोग, उसके बाद बात करते हैं आइवरी क्राफ्टिंग। अब आइवरी क्राफ्टिंग क्या होती है, आइवरी क्या होती है, यानी हाथी के दांत से, दांत पर जो काम होता है, ठीक है, हाथी के दांत से जो काम करा जाता है। उससे पहले हम लोग पीछे एक चीज़ छोड़ चुके हैं गाइस, तो वो यहाँ पर ये चीज़ है, मैं आपको ऐसे ही बता दे रहा हूँ, इंपॉर्टेंट नहीं है फिलहाल, मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ। जो यहाँ पे पहले रीजनल साड़ीज़ ऑफ इंडिया थी, ठीक है, traditional regional saris of India, इसका मैं यहाँ पे आपको आ, किसी पार्ट में मैं आपको इसकी पिक्चर पूरी डाल दूंगा क्योंकि कुछ कह नहीं सकते। तो यहाँ पे पहले फ़िलहाल मैं आपको बता दे रहा हूँ, हमने साड़ीज़ तो पहले पढ़ लिया कि यहाँ पर साड़ीज़ और दुपट्टाज बनाते थे। अब कुछ रीजनल साड़ीज़ की बात करें तो पहली साड़ीज़ आती है हमारी पोचमपल्ली, ठीक है, जो कि आंध्र प्रदेश में बनाई जाती है, ठीक। उसके बाद आती है पटोला, जो कि पतन यानी गुजरात में जो है वहाँ पर बनाई जाती है। फिर आती है बलूचरी, जो कि मुर्शिदाबाद यानी वेस्ट बंगाल में बनाई जाती है। फिर उसके बाद आती है जमदनी, जो कि वेस्ट बंगाल में बनाई जाती है। और तंकोई, तंकोई ब्रोकेट्स जो कि वाराणसी, अभी हमने पढ़ा था गुजरात में आई सबसे पहले, तो गुजरात में बनाई जाती है। चंदेरी जो मध्य प्रदेश में बनाई जाती है। इलकाल जो कर्नाटका में बनाई जाती है। तंत साड़ी जो वेस्ट बंगाल में बनाई जाती है। नौवरी साड़ी जो महाराष्ट्र में बनाई जाती है। बोमकई साड़ी जो उड़ीसा में बनाई जाती है। कोनरट साड़ी जो तमिलनाडु में बनाई जाती है। कोसा साड़ी जो छत्तीसगढ़ में बनाई जाती है। पायथानी साड़ी जो महाराष्ट्र में बनाई जाती है। कलमकारी साड़ी जो कि आंध्र प्रदेश में बनाई जाती है। कसाऊ साड़ी जो केरल में बनाई जाती है। दाबू साड़ी जो चित्तौड़गढ़ यानी राजस्थान में बनाई जाती है। ये सारी अलग अलग ट्रेडिशनल रीजनल साड़ीज़ हैं इंडिया की, जो कि अलग अलग जगह पर प्रोड्यूस करी जाती हैं। यहाँ पर हमने, मैंने आपको ऐसे बता तो दिया है, आप अगर नोट कर सकते हैं तो आप नोट कर लीजिए, वरना मैं किसी lecture में आगे इसको पूरा का पूरा यहाँ पे ये जो है पूरा टॉपिक डाल दूंगा इसके ऊपर, traditional regional saris of India, ये हम पूरी तरीके से मैं इसको डाल दूंगा, यानी नेम कौन कौन सी साड़ीज़ हैं, कहाँ कहाँ प्रोड्यूस हुई हैं और डिटेल्स कैसे कैसे वो लोग डिटेल्स यूज़ करते थे, मैं ये सारी चीज़ें डाल दूंगा। So so guys don't worry about this. अब चलते हैं हम लोग आगे आइवरी क्राफ्टिंग के ऊपर। अब आइवरी क्राफ्टिंग यानी कि जो हाथी के दांत से नक्काशियाँ बनाई जाती है, हाथी के दांत से काम करा जाता है, ठीक है। अब आइवरी क्राफ्टिंग की बात करें, जो ये प्रैक्टिस करी गई आइवरी क्राफ्टिंग की, ये बहुत ज़्यादा प्रिविलेंट है इंडिया में सिंस वैदिक पीरियड से, ठीक। और इसे रेफर्ड करा गया है दांत से, जो कि एलिफेंट के टस्क को, एलिफेंट के दांत को यहाँ पे कहा जा रहा है, ठीक है, जो कि एक आइवरी का सोर्स है। उसके बाद रिसेंट एक्सकेवेशंस के दौरान, यानी जो खुदाई हुई हैं अभी पहले, वहाँ पे हमने देखा है कि हड़प्पन पीरियड में आइवरी और जो ऑब्जेक्ट्स बनाए जाते आए थे आइवरी से, ठीक है, आइवरी से जो ऑब्जेक्ट्स बनाते थे जैसे कि डाइस एंड एटसेट्रा, ये सारी चीज़ें एक्सपोर्ट करी जाती थी इंडिया से। आपको चीज़ें अब ये याद रखनी है, इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें एक्सपोर्ट करी जाती थी इंडिया से, कहाँ कहाँ, तुर्कमेनिस्तान में, अफगानिस्तान में और पार्ट्स ऑफ पर्शियन गल्फ में। यहाँ इतनी सारी जगह पर हम यहाँ पर ये सारी चीज़ें एक्सपोर्ट करी जाती थी मेड ऑफ आइवरी, ठीक। फिर उसके बाद इसके इससे हट के बात करें तो हम लोगों को बहुत सारे आर्कियोलॉजिकल यहाँ पे क्या मिले हैं रिमेन्स, जैसे कि आइवरी कॉम मिला है तक्षशिला में, ठीक है, जो कि ये दिखाता है कि आइवरी का, आइवरी जो है वो टू एडी में भी प्रचलन में था, यानी टू एडी में भी यहाँ पे आइवरी का यूज़ हो रहा था। उसके बाद बात करें जो ट्रेडिशनल सेंटर्स हैं आइवरी की कार्विंग के, वो दिल्ली में है, जयपुर में है और पार्ट्स ऑफ वेस्ट बंगाल में। और इन्होंने बहुत सारे ब्यूटीफुल ऑब्जेक्ट्स बनाए हैं लाइक आर्ट, कास्केट्स, पैलेंक्विन यानी कि पालकी और मोस्ट फेमस अंबारी हाथी, ये सारे आइवरी से यहाँ पे इन सब ये सब काम करे गए हैं। और जो और भी ज़्यादा स्पेशलिस्ट एरियाज़ हैं इनके अलावा वो हैं केरल, जो कि पेंटिंग करी जाती है आइवरी से, ठीक है, आइवरी के ऊपर पेंटिंग करी जाती है आइवरी के ऊपर। उसके बाद जोधपुर, यहाँ पे बैंगल्स बनाई जाती हैं आइवरी की। जयपुर आइवरी से जाली वर्क करा जाता है, जो कि होम्स के लिए और स्मॉल आर्ट ऑब्जेक्ट्स के लिए यहाँ पे यूज़ करा जाता है। तो आइवरी यानी हाथी के दांत से ये सारा काम करते हैं। तो हमने आइवरी के बारे में पढ़ा। अब अब हम लोग बात करेंगे आगे टेराकोटा क्राफ्टिंग के बारे में। गाइस तो टेराकोटा के बारे में हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं कि जो मिट्टी होती है उसको पका दिया जाता है अच्छी तरीके से, और फिर उससे पहले कोई चीज़ बना के मिट्टी से उसे पका दिया जाता है ताकि वो मजबूत हो जाए, उसे कहते हैं हम लोग टेराकोटा। अब जो टेराकोटा का पूरी तरह से मीनिंग है बेक, यानी मिट्टी को बेक कर दिया जाता है, पका दिया जाता है। और एक ये सेरेमिक क्ले टाइप की है, ठीक है, जो कि सेमी फायर्ड, थो, आ, थोड़ी सी सेमी फायर्ड करी जाती है, ठीक है, आधी पकाई जाती है आधी कच्ची रहने दी जाती है ताकि वो मजबूत रहे।
उसके बाद अब जो ये प्रोसेस करा जाता है, यानी कि इसे पकाई जाती है, ये इसे वाटर प्रूफ बनाती है और ठोस बनाती है, मजबूत बनाती है, जो कि यूज़ करी जाती थी, ये परफेक्टली यूज़ करी जाती थी स्कल्पचर के लिए और आर्किटेक्चर, यानी एडिफिसेस क्या होते हैं, ये हमने एक वोकेबुलरी भी पढ़ ले रहे हैं यहाँ पर, ये हमारी वोकेबुलरी है यहाँ पे। एडिफिसेस का मतलब भवन, यानी भवन, घर वगैरह बनाने के लिए भी यहाँ पर ये टेराकोटा ब्रिक्स का ये लोग यूज़ कर रहे थे। अब जो हमारे पास बेस्ट स्पेसिमेन, बेस्ट स्पेसिमेन है यहाँ पे, एक क्या है हमारे पास नमूना टेराकोटा क्राफ्टमैनशिप का, टेराकोटा क्राफ्टमैनशिप का यह है हमारा बंकुरा हाउस हमारा टेराकोटा का बना हुआ है। Panchmura house horse, sorry house बोल दिया, बंकुरा हॉर्स, ये हॉर्स यहाँ पे टेराकोटा का बना हुआ है। पंचमुरा हॉर्स टेराकोटा का बना हुआ है। और एक टेराकोटा टेम्पल है हमारे पास जो कि बंकुरा डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पर सिचुएटेड है, जो कि वेस्ट, कहाँ पर, वेस्ट बंगाल स्टेट में, ठीक। तो हम लोगों को ये चीज़ हमने कवर कर ली कि टेराकोटा होता क्या है और जो कि मिट्टी को पकाकर चीज़ें बना देते हैं। उसके बाद बात करें तो एंशिएंट पाला पीरियड से जो बुद्धिस्ट विहाराज होते हैं, ठीक है, वो बेस्ट स्पेसिमेन है टेराकोटा आर्ट के। विहाराज क्या होते हैं गाइज, मुझे जल्दी से वीडियो को पॉज करिए और कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि हमने फर्स्ट चैप्टर में विहाराज और चैत्याज के बारे में बहुत ज़्यादा हमने पढ़ाई करी है, बहुत कुछ पढ़ा है विहाराज और चैत्याज के बारे में। तो जल्दी से वीडियो को पॉज करिए और कमेंट सेक्शन में बताइए, देखते हैं आपको चीज़ें याद हैं यानी अगर आप नोट्स बना रहे होंगे तो ज़रूर याद होगा। तो गाइस कमेंट करके बताइए विहाराज क्या होते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप बताएंगे रेजिडेंशियल हॉल्स होते हैं या प्रेयर हॉल्स होते हैं, मैंने इतना ऑप्शन दे दिया, ठीक है। तो आपको जल्दी से कमेंट करिए नीचे। उसके बाद टेराकोटा हमारा कुछ क्राफ्ट्स इस तरीके से बनते थे। हाथी हमारा मिट्टी का बना हुआ है, ठीक, इसे पका के फिर उसके ऊपर अच्छे से काम वगैरह करके ये हमारा टेराकोटा क्राफ्ट है। उसके बाद बात करते हैं हम लोग सिल्वर ज्वेलरी की, ठीक। सिल्वर ज्वेलरी की अब हमने वहाँ पर सिल्वर ज्वेलरी भी देखी इतने टाइम पहले चांदी से। अब वहाँ पे किस इस, इस पर क्या काम हो रहा था अभी हम बात करते हैं। अब बात करें तो अब जो एक मोस्ट फेमस टेक्निक यूज़ करी जाती थी सिल्वर ज्वेलरी आर्टिस्ट के द्वारा, उसे कहा जाता था फिलग्री वर्क। अब फिलग्री वर्क जो है, अब जो ओडिशा है वो बहुत अच्छी तरीके से जाना जाता था सिल्वर एंकलेट्स के लिए, यानी जो पैर में पहनते हैं पजेब, ठीक है, पजेम, पैनरी, ये यहाँ पर पिक्चर है, ठीक है। तो ओडिशा बहुत खासकर जाना जाता था सिल्वर एंकलेट्स के लिए। यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है, आपको याद रखना है। उसके बाद ये लोग बहुत ज़्यादा यूनिकली निटेड ऑर्नामेंट्स, ऑर्नामेंट्स को जब बुना जाता है उस पर काम करा जाता है, मेड ऑफ सिल्वर, ठीक है। जब उस पर नेटेड ऑर्नामेंट्स यहाँ पे ऑर्नामेंट्स को नेटेड करने के बाद, नेट करने के बाद, उस पर अच्छी तरीके से बुनने के बाद, जो कि सिल्वर से बने होते थे, ठीक है, और वो क्या कहलाते थे, गुंची।
अब बिद्री वर्क, बिद्री वर्क के ऊपर आते हैं। जो बिद्री वर्क था वो बिद्री विलेज ऑफ कर्नाटका के द्वारा करा जाता था, ठीक, और ये बहुत ज़्यादा फेमस था अपनी सुंदरता को लेकर। अब बिद्री वर्क क्या होता है मैं आपको अभी आगे दिखाऊंगा, पिक्चर रख रखी है मैंने, घबराइए मत। अब ये यूज़ करा जाता है, यहाँ पे सिल्वर का यूज़ करा जाता है, ठीक है, ताकि वो लोग एक इनले वर्क क्रिएट कर सकें। इनले यानी जड़ाई कर लें अच्छी तरीके से, जो जड़ना होता है सिल्वर को अच्छी तरह से जड़ दें डार्क बैकग्राउंड के ऊपर। यानी अब यहाँ पर आप देख रहे हो जैसे ब्लैक बैकग्राउंड है, ब्लैक बैकग्राउंड के ऊपर यानी ब्लैक से कुछ बनाया और अच्छी तरीके से सिल्वर को इनले कर दें। अब यहाँ पर है हमारा ये पिक्चर, अब यहाँ पे देख सकते हैं ब्लैक बैकग्राउंड है और यहाँ पे सिल्वर से इसको पूरी तरीके से जड़ दिया है। ये कुछ ये वाला वर्क हमारा बिद्री वर्क कहलाता था, जो कि बहुत फेमस था। कहाँ पर? बिद्री डिस्ट्रिक्ट में, बिद्री विलेज ऑफ कर्नाटका में, ठीक। अब गाइस आते हैं हम लोग क्ले और पॉटरी वर्क पे। हमें क्ले से हमने पढ़ लिया टेराकोटा का काम होता था, पॉटरीज वगैरह भी बनाई जाती थी। पॉटरी तो हम लोगों को ढेर सारी मिलती थी, मटके मटकियाँ तो बहुत सारे मिलते थे, ठीक है, ये सारे काम भी होते थे। ये भी हमारा एक हैंडीक्राफ्ट है। अब जो पॉटरी है वो जानी जाती है लिरिक ऑफ हैंडीक्राफ्ट से, ठीक, और ये ऐसे मोल्डेड है जैसे कि एक पोएटिक कॉम्पोजिशन और सेंसुअल अपील है सेंसेस के लिए, ठीक। उसके बाद हमारे पास जो अर्लीस्ट एविडेंस है कि सबसे पहले हमने क्या कहाँ देखा है क्ले या क्ले का वर्क या पॉटरी का वर्क, तो एक जो सबसे पहला अर्लीस्ट एविडेंस है वो हम लोग को न्योलिथिक साइट पे दिखा है जो कि मेहरगढ़ की है, अब पाकिस्तान में सिचुएटेड है। अब जो फेमस पॉटरी है एंशिएंट पीरियड की वो यहाँ पर है पेंटेड ग्रे वेयर पॉटरी, ठीक है, ग्रे कलर की पॉटरी मिली है हम लोगों को जो यहाँ पे वैदिक पीरियड से रिलेट करी जा रही है। 1500 से लेकर 600 बीसी का यहाँ पर टाइम पीरियड इसके बीच, यानी ग्रे पॉटरी कुछ इस तरीके से ऐसी पॉटरी हम लोगों को मिली है। उसके बाद कुछ पार्ट्स के, कुछ कंट्री के पार्ट्स में हम लोगों ने एविडेंसेस देखे हैं रेड और ब्लैक पॉटरी के। हम चैप्टर वन में रेड और ब्लैक पॉटरी को कवर कर चुके हैं गाइस, इस वजह से सब कुछ इंटरलिंक्ड है, आपको अच्छे से कवर करते हुए आना है, नोट्स बनाते रहिए, चीज़ों को रिवाइज करते रहिए, ठीक। रेड और ब्लैक पॉटरी मिली है, रेड कलर की और ब्लैक कलर की। ब्लैक कलर का बैकग्राउंड होता था रेड से, वहाँ पे उस पर कुछ आर्ट बना दिए जाते थे, ठीक। उसके बाद ये क्या कब कब मिली हम लोगों को, 1500 से लेके 300 बीसी के बीच में। उसके बाद जो हमारे पास another type of ancient pottery थी वो क्या मिली हमें, northern black polished ware, N B P W, याद आया आपको? ये हमने पॉटरीज जो चैप्टर वन पॉटरीज कवर करा है उसके सबसे लास्ट में जो एक यहाँ पर ये जो एक्सपेंसिव पॉटरी है, यानी कि लोग इसे अपने डेली यूज़ में नहीं लेते थे, यानी कोई फंक्शंस वगैरह होता था या इवेंट्स होते थे तभी यूज़ करते थे, ये वाली पॉटरीज थी, ये पढ़ा है ना हमने, तो जाकर आप सही से रिवाइज करते रहिए चीज़ों को।
अब ये जो पॉटरीज है नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर, ये दो फेसेस में मिली है हम लोगों को। फर्स्ट फेज जो कि 700 से लेके 400 बीसी के बीच में था और जो कि दूसरा 400 से लेके 100 बीसी के बीच में था, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोगों को सदर्न पार्ट्स ऑफ इंडिया में भी बहुत सारे यहाँ पे राउलेट पॉटरीज मिली हैं, जो कि डेट मिली है हम लोग 200 से लेके 100 बीसी के बीच में, ठीक। अब जब इंडो इस्लामिक ट्रेडिशन आया, अब इंडो इस्लामिक यानी इंडो इस्लामिक कौन होता है, इंडिया प्लस इस्लामिक, दोनों का स्टाइल मिक्स करने के बाद इंडो इस्लामिक ट्रेडिशन आया, तो हम लोगों ने एविडेंसेस देखे ग्लेज्ड पॉटरी की। अब ग्लेज्ड पॉटरी भी आ गई, लेकिन अब करेंटली बात करें तो हर जगह इंडिया में, ठीक है, बहुत सारे क्ले के वर्क करे जाते हैं। और ब्रीफ लिस्ट जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो मैं आपको अब बताऊंगा गाइज नेक्स्ट पार्ट में, क्योंकि यहाँ पर अब हमारी वीडियो हो जाएगी नहीं तो बहुत लंबी और आपको लगने लगेगा बोर। इस वजह से अब ये जो ब्रॉन्ज क्राफ्ट है, यानी जो लिस्ट होगी इसके बाद वाली कि कहाँ कहाँ अभी करेंटली वर्क हो रहा है क्ले का, तो अभी वहाँ से हम लोग नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो गाइस चलते हैं हम लोग अपने मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पे। तो गाइस आते हैं हम लोग यहाँ पर। अगर आपको Unacademy Plus सब्सक्रिप्शन चाहिए तो बिल्कुल लीजिए और STUDY IAS कोड यहाँ पे यूज़ करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपको पता चल ही गया होगा कि आपको Unacademy Plus सब्सक्रिप्शन लेते हुए कौन सा कोड यूज़ करना है, और इस कोड के द्वारा आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा प्लस पर। और दूसरी चीज़ ये कि अगर आपको कोई भी परेशानी होती है, कोई भी प्रॉब्लम होती है रिगार्डिंग योर प्रिपरेशन से रिलेटेड, कैसे प्रिपेयर करें Unacademy Plus सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड, Unacademy Plus सब्सक्रिप्शन लेते कैसे हैं, तो आप हमसे इन सारी जगह सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जुड़कर अपनी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना, इंस्टा पर फॉलो कर लेना, यहाँ पे फेसबुक से जुड़ सकते हैं, मेल कर सकते हैं, अपनी कहीं भी प्रॉब्लम्स आप मेल कर लीजिए, आपकी प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कर दिया जाएगा। सो गाइज यहाँ पे होता है हमारा lecture ख़त्म। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग इंडियन हैंडीक्राफ्ट्स को कंटिन्यू करेंगे। सो गाइज आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट lecture में।